सद्गुरू, मुझे लगता है कि प्रतिभा को सफलता में कुछ जादा ही महत्व दिया जाता है. जब मैं मेडिकल स्कूल में था, तो मैं मार्शाल आर्ट सिखाता था. वो मेरा पैशन था. और जब भी ब्रूसली की कोई फिल्म रिलीज होती थी, तो स्कूली बच्चे जुन्ड के जुन्ड में मार्शाल आर्ट स्कूलों में दाखिला लेते थे. हम इसे ब्रूसली फेनॉमेना करते थे. जी हाँ. कुछ ऐसे बच्चों को देखा, जिनका शरीर मार्शाल आर्ट के लिए बिल्कुल सही था, और जिनके अंदर इसके कुद्रती गुन्द थे. और मैं सोचता था, ओ, इस बच्चे को ब्लैक बेल्ट मिलेगा. मगर दिल्चस्प बात ये थी कि छे महिने बाद वो नजर ही नहीं आते थे. जो लोग ब्लैक बेल्ट तक पहुंशते थे, और मार्शाल आर्ट में कुछ कर दिखाते थे, वो ऐसे बच्चे थे जिनके अंदर कोई कौशल नहीं था, कोई प्रतिभा नहीं थी. वो बहुत मेहनत करते थे, और उन्हें हर चीज के लिए पसीना बहाना पड़ता था, मगर आखिरकार वे ही सफल होते थे. इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, कई वज़ाओं से, मैं विस्तार में नहीं जाओंगा, कई वज़ाओं से, कोई व्यक्ती, एक खास गुणिया विशेष्टा के साथ पैदा हो सकता है, शारिरिगुण, मांसेगुण, भावनात्मगुण, स्टाइल, पांच साल का बच्चा भी, एक स्टाइल वाला और दूसरा ढीला ढाला हो सकता है. ज़रूरी नहीं है कि जिस बच्चे में स्टाइल है, वो बाद में फैशन की दुनिया में ही जाए. ढीला ढाला दिखने वाला बच्चा बड़ा होकर कुछ और बन सकता है. जैसे, जब कोई औरत प्रेगनेंट होती है, तो आप नहीं बता सकते, कि उसकी कोख में पलने वाला बच्चा संथ है या शैतान, न उस औरत को पता होता है. मा भी नहीं जानती कि वो किसी संथ को पैदा करेगी या शैतान को या किसे. इसकी वज़े, मैं कोहरेंट शब्द का इस्तिमाल करूँगा, क्योंकि modern science इस शब्द का इस्तिमाल कर रहा है. अभी आप कौन हैं? अभी यहां बैठे हुए. यह physics है, कि हर सब-atomic particle लगातार हर चीज़ के संपर्क में हैं. आप जिसे ब्रहमांड कहते हैं, वो एक जीवित जीवन और एक जीवित मन है. आपने उसका सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा इकठा किया है. अगर आप सिर्फ उस छोटे से हिस्से के साथ काम करेंगे, जिसे आपने इकठा किया है, जीवन और बुद्धी दोनों के रूप में, तो आप एक स्तर पर काम करेंगे. अगर आप जरूरी काम करते हैं, अपने द्वारा बनाई गई सीमाओं के बंधनों को तोड़ने के लिए तो एक ऐसी बुद्धी, जो किसी की भी समझ से परे है, किसी के भी अनुमान से परे है, वो आपके लिए उपलब्ध होगी एक बार या आपको उपलब्ध हो गई, तो लोग आपको सुपर यूमन समझने लगेंगे ये सुपर यूमन होने के बारे में नहीं है, इसका सार है ये जानना कि इनसान होना ही सुपर है इनसान होने के महत्व उसकी विशालता को समझा नहीं गया है इसलिए हम हमेशा किसी तरह की mathematical calculation में उलजे रहते हैं ठीक है इस व्यक्तिक IQ इतना है तो वो शायद ये बनेगा ये Newton का नियम है कि इस धर्ती पर चलने वाली हर चीज गनिती सटीकता से या ज्यामिती सटीकता से चलती है जैसे अगर आप एक pendulum लेते हैं तो उसकी लंबाई तय करेगी कि वो कैसे जूलेगा तोप का गोला कहां तक जाएगा ये उसके mass, velocity और trajectory पर निर्भर करता है ब्रहमान इस तरह काम नहीं करता क्योंकि इसमें आप जिसे भौतिक और अभौतिक समझते हैं ये दोनों तरह की चीज़े मिली जुली हैं इस इंसान के भीतर भी, भौतिक जीव, मनोवैग्यानिक जीव, भावनात्मक जीव और आप जिसे मैं कहते हैं, आपके भीतर का जीवन, वो मूल-भूर जीवन प्रक्रिया ये सब अलग-अलग आयाम है और आपका सबसे अंद्रूनी केंद्र च्योंकि बागी सारे शब्द दूशित हो गए हैं, मैं जीवन शब्द का प्रयोग करूँगा या सिर्फ आप, जिसे आप मैं कहते हैं, ये, अगर आप इसे अनुमती दें, अगर आप इसकी पहचान किसी भी रूप के साथ या अपने शरीर के साथ या उन दूसरी पहचानों के साथ नहीं जोड़ते, जो आपने ले रखी हैं, तो इसे पता है कि अपने आस-पास की हर चीज के साथ कैसे जोड़ा जाएं। जब हम कहते हैं कि किसी ने बहुत मेयनत की, तो दरसल वो बस अपनी पहचान की सीमा को स्ट्रेच करने की कोशिश कर रहा है, अगर वो अपनी सीमा को आगे बढ़ाने में कामयाब हो जाता है, तो जो चीज उसे कभी संभव नहीं लगती थी, या अपनी क्शमता और काबि मैं आपको सैकडों ऐसे लोग दिखा सकता हूँ, जो मेरे पास आते हैं, हम कुछ समय तक उनको तयार करते हैं और फिर दीक्षा देते हैं, आप देखेंगे कि 24 घंटे में उनके चेहरे का आकार बदल जाएगा, उनके जनेटिक्स बदल जाएंगे, आप उनकी तस्वीरों को देखेंगे तो पाएंगे कि रातो रात वो काफी हद तक बदल गएं, ऐसा सिर्फ उनकी पहचान के विस्तार के कारण होता है, तो भारती आध्यात्मिक परिवेश में हमें आध्यात्मिक का मतलब समझना होगा, यह उपर देखने या नीचे देखने के बारे में नहीं है, जब हम आध्यात्मिक कहते हैं, तो हम भातिकता की सीमाओं से परे जाने की बात कर रहे हैं, फिलहाल, भातिक यहां लोगों के अनुभव में एक ठोज चीज की तरह है, मगर मॉडन फिजिक्स आपको बता रहा है, और मेडिकल साइंस भी ये कहना शुरू कर रहा है, या किस इसी को बात समझ ना आए, तो दो मिनिट तक अपनी नाग बंद रखिए, तो उन्हें समझ आ जाएगा कि उनका अलग अस्तित्व नहीं है, ये एक लेंदेन है, सिर्फ सांस ही नहीं, बलकि सब अटॉमिक पार्टिकल्स के स्तर पर भी लगातार लेंदेन होता रहता है, अ क्योंकि ये आपके शरीर तक सीमित होती है, कोशिश करके आप उसे तोड़ सकते हैं, चाहे आप किसी भी रूप में कोशिश करें, ज्यादतर लोगों की कोशिश अचेतन अवैज्ञानिक होती है, बस कोशिश करकर के वो चीज़ें कर लेते हैं, मगर एक उप्युक्त और वैज्ञानिक रूप से कोशिश करने के भी तरीके हैं, एक खास दिशा में कोशिश करने के भी साधन मौजूद हैं, जिनसे हम अपनी खुद की सीमाओं को तोड़ सकते हैं, अगर आप इस सीमा को तोड़ देते हैं, सब अटॉमिक पार्टिकल्स लेंदेन कर रहे हैं, ये ये वो नहीं, एक इंसान ऐसा कर सकता है, बस अगर वो अपनी सीमाओं को तोड़ दे, ये सीमाओं कैस तरों पर हैं, मगर सबसे मूलभूत चीज़ है, पहचान.